आज इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे जैनेगर, जनकपूर और कुर्था नई डेलिवे लाइन पर आके ट्रेंस यवा कब से बहाल होगी अप्रेल का महिना आने वाला है तो ऐसे में क्या अपडेट निकल के सामने आ रही है और कब से इस रूट पर ट्रेंस यवा बहाल होगी इस वीडियो में बरते हैं आगे साथ हमारे चैनल को नहीं कियें सब्सक्राइब चो करनें सब्सक्राइब भारत और नेपाल के बीच जल्द ही पट्री पर ट्रेन दोरने लगेगी समस्तिपूर रेल मंडल के जैनेगर से ट्रेन लाइन नेपाल से जोड़ी जा चुकी है लगवक 619 करोड रुपे की लागत से भारत और नेपाल के बीच रेल प्रोजेक्ट के तहत पहले चरन में काम पूरा कर लिया गया है भारत के परधान मंत्री एवं नेपाल के परधान मंत्री दोर आगामी दो अप्रेल को नई दिली से वीडियो कॉनफरेंसिंग के माध्यम से नई आमान परिवर्तन जैनेगर जनकपूर कुर्था रेल वे लाइन पर यात्री ट्रेंसेवा का परीचलन बहाल किये जाने की सम भावना है आपको बता दें कि भारत और नेपाल के बीच निर्माधीन जैनेगर बिजलपूरा बरधिबास रेल प्रोजेक्ट के पर्थम चरण में जैनेगर जनकपूर कुर्था रेल खंड जैनेगर बिजलपूरा बरधिबास 470 किलो मिटर रेल प्रोजेक्ट का एक सफलता पूर्वक्त स्पीड ट्राइल किया गया और उमीड जताई-जारी कि इस रेलखन पर दो अप्रेल से सेवाई बहाल होगी आपको बता दें कि 2014 से लेकर जैनेगर जनकपूर के बीच परीचालन बंद है तो ऐसे में अब संभावना जताई-जारी के अप्रेल के महने से इसकी सुरुवात होने वाली या वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता है साथ ही हमारे चैनल को नहीं किये सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब आने वाली नए अपडेट के लिए लगतार हमारा चैनल आपको लेटेश जानकारे देता रहता है